Hello everyone, welcome back to my channel. अस्सलाम वालेकुम। I hope कि आप सब खैरियत से होंगे। तो चलिए आज बनाते हैं सोयाबीन और मटर का पुलाव। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले कढ़ाई लेनी है। तो पहले हम सबसे पहले अखनी तैयार करेंगे। तो यहाँ पे हम अखनी वाला पुलाव बनाएँगे। तो हम लोग लखनऊ में रहते हैं तो यहाँ पर अखनी वाला ही पुलाव हम लोग को पसंद आता है। तो यहाँ पर मैंने सिक्स टी स्पून oil लिया है बड़े वाले, क्योंकि वन के जी की हमें पुलाव बनाना है। तो छः टीस्पून हमने oil लिया है, बड़ा बड़ा स्पून जो होता है। तो oil को हम अच्छे से हीट करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगे। और और क्या कहना चाह रहे थे हम आपसे कि ये सोयाबीन की बिरयानी बहुत ही अच्छी लगती है। तो यहाँ पर मेरा oil अच्छे से हीट हो गया है। अब इसमें हम अपने कुछ खड़े मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने 2 इंच का टुकड़ा cinnamon का डाला है और choti elaichi दो डाली है, एक बड़ी इलायची डाली है, आठ से दस long डाली है और एक टीस्पून के करीब हमने काली मिर्च डाली है खड़ी। और हमारे मसाले अच्छे से हो गए। यहाँ पे मैंने चार ऑनियन को चॉप्ड कर लिया था और इसको अच्छे से हम इसको फ्राई करेंगे इस oil में, ताकि हमारी प्याज अच्छे से लाल हो जाए। हमें अखनी बनानी है। तो यहाँ पर प्याज को हमें अच्छे से लाल करना है, ज़्यादा भी लाल नहीं करना है, बस थोड़ा मीडियम लाल करना है, जिससे एकदम रेड रेड हल्की सी हो जाए। I hope कि आपको मेरी वीडियो से कुछ अच्छा आइडिया मिल जाए और कुछ अच्छी पकाने की डिश भी पता चल जाए और आप इसे बनाएं। बहुत ही सिंपल है, जाड़ों में बहुत ही अच्छी लगती है। तो यहाँ पर मैंने फोर टीस्पून के करीब जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है। तो हम इसको डाल देंगे इसको अच्छे से और इसको अच्छे से हम भून लेंगे इस प्याज के साथ ही। और यहाँ पे मैंने वन टीस्पून के करीब लाल मिर्च पाउडर लिया था और वन टीस्पून हम इसमें salt डालेंगे और इसको भी मसाले को हम अच्छे से भूनेंगे इसी oil में बिना पानी के। और यहाँ पे मैंने जो सोयाबीन ले रखी है, यहाँ पे मैंने 200 ग्राम सोयाबीन ली थी, तो मैंने इसको आधा घंटा पानी में भिगो के रख दिया था और इसको अच्छे से इसका पानी एब्जॉर्ब कर दिया और अब ये बिल्कुल ड्राई सोयाबीन हो गई है। तो यहाँ पर मैं वन टीस्पून के करीब garam masala डालूंगी। ये एवरेस्ट का garam masala है, आप कोई सा भी ले सकते हैं। तो हम इसको अच्छे से भूनेंगे। और सर्दी की वजह से मुझे थोड़ा सा कोल्ड हो गया है, तो इसकी वजह से मेरी आवाज़ थोड़ी बैठ गई है। और यहाँ पर मैंने सोयाबीन को डाल दिया है और इसको मैं लगातार हाई फ्लेम पे इसको भूनूंगी ताकि इसे अच्छे से फ्राई भी हो जाए मसाले के साथ और इसमें बिना पानी के हमें इसे अच्छे से फ्राई करना है। बिल्कुल भी oil मतलब इसी oil में करना है, बिल्कुल पानी नहीं डालना है।
ताकि हमारी सोयाबीन अच्छे से मसाला एब्जॉर्ब कर ले और बहुत अच्छे से फ्राई हो जाए और इसी में गलती रहे। तो दो मिनट के लिए मैं ऐसे चलाती रहूँगी इसको लगातार, बिना चम्मच हटाए इसको चलाना है, चलाते रहना है ताकि क्या कहते हैं आपकी सोयाबीन अच्छे से हर तरफ़ से फ्राई हो जाए और मसाला एब्जॉर्ब हो जाए। और आप देख सकते हैं अब इसमें तेल भी छोड़ दिया है, सोयाबीन ने तेल अलग अलग हो गया है तो तेल भी आ गया है। तो दो मिनट हो चुका है तो चलिए अब पानी चढ़ाते हैं। यहाँ पे मैंने एक पतीले में पानी चढ़ा दिया है, इसमें मैंने नमक डाला है। आप नमक स्वादानुसार डालें, पानी में डालने के बाद आप चेक कर सकते हैं कि नमक सही है कि नहीं। यहाँ पे मैंने तीन से चार tejpatta लिया है और यहाँ पे एक cinnamon का यानी कि एक टुकड़ा जो है मैंने लकड़ी का डाला है। और इसमें अब हम ढक्कन लगा देंगे ताकि ये है पानी हमारा खौल जाए, अच्छे से बॉयल हो जाए। तो अब यहाँ पे मैंने ग्रीन चिली डालना है तो हम देख रहे हैं पानी अच्छे से धीरे धीरे बॉयल हो रहा है। तो यहाँ पे चार पांच मैंने ग्रीन चिलीज़ ली थी, उसको डाल दिया है। तो ये भी अच्छे से बॉयल हो जाएगा। इसका भी थोड़ा अलग फ्लेवर आता है। तो ग्रीन चिलीज़ को आप चाहें तो सोयाबीन के साथ भी डाल सकते हैं, पर हम इसमें डालते हैं। और मैं मटर चाहती तो सोयाबीन के साथ डाल सकती थी, पर मैंने नहीं डाला क्योंकि थोड़ा सा मटर का कलर चेंज हो जाता, इसलिए हम चावल के साथ इसको बॉईल करेंगे मटर को भी साथ में। तो यहाँ पर मैंने 200 ग्राम मटर लिए थे तो मैं इसको पहले से डाल दूँगी। ये फ्रोज़न मटर है, अभी मटर मार्केट में आ नहीं रहा है तो मैंने ये फ्रोज़न मटर मंगाए थे, ये मार्केट में मिल जाते हैं आसानी से आपको। अब देखिए अच्छे से ये बॉयल आ गया है तो यहाँ पर मैंने वन के जी rice लिया था तो इसको मैं rice को डाल रही हूँ ताकि और ढक्कन इसमें मैं लगा दूँगी ताकि अच्छे से बढ़िया सा बॉयल आ जाए। I hope कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि सोयाबीन और मटर का पुलाव आपको कैसा लगा। प्लीज़ बनाइएगा आप लोग घर पर, बना के बताइएगा कि मुझे आपको मेरी डिश कैसी लगी। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करिएगा, share करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आपको इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग वीडियो भी मिलती रहे, क्योंकि और भी मोर व्लॉग आने वाले हैं। लिपस्टिक का भी मैं, मैं भी रिव्यू करूँगी। मैंने अभी दो लिपस्टिक ऑर्डर की थी माई ग्लैम की, तो उसका भी मैं व्लॉग बनाऊँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा अच्छे से बॉयल आ गया है और चावल को मुझे बॉईल करना है, तो मैंने बॉईल करके चावल को निकाल लिया था छन्ने में। तो यहाँ पर अब हम मखनी लगाएंगे, जो मेरी सोया बरी है ये अच्छे से बन गई है। और आप देख सकते हैं मैं इसमें तह लगा रही हूँ। हमारे यहाँ अखनी का ही पुलाव बनता है किसी भी चीज़ का, और ये खाने में बड़ा डिफरेंट भी लगता है। मैं चाहती तो चा सोयाबीन के साथ चावल को डाल सकती थी, पर ये एक डिफरेंट डिश है। इसको बनाना बहुत ही सिंपल है और इसका फ्लेवर भी थोड़ा अलग आएगा। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तह लगा दी है और ऊपर से मैं rice डाल दूँगी मटर को। और यहाँ पर मैंने half teaspoon pulao वाला रंग लिया था, इसमें एक चम्मच से ऊपर मैंने इसमें केवड़ा जल डाला था, यानी कि kewda water. इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इस रंग को मैं डाल दूँगी। और 15 मिनट के लिए मुझे इसके स्टीम करना है, तो यहाँ पर मैं पेपर का इस्तेमाल करती हूँ। तो आप पेपर लगाइए, यहाँ पे मैंने डबल पेपर लगाया, उसके ऊपर ढक्कन रख देना, उसके ऊपर कोई भारी चीज़ रख दें आप। और 15 मिनट्स के लिए हाई टू लो फ्लेम पे इसको स्टीम करना। आप देखिए मेरे पुलाव तैयार हो गया है और बहुत ही यम्मी एंड डिलीशियस लग रहा है। तो मैं इसे अच्छे से नीचे से चला दूँगी ताकि हमारी अखनी के साथ rice मिल जाए। तो ये देखने में बहुत ही टेस्टी लग रहा है, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। आप इसको रायते के साथ, प्याज के साथ, सलाद के साथ, चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। हम लोग ने तो रायते के साथ खाया है इसको। तो आप भी बनाएं और इसे बताएं प्लीज़ कमेंट में कि आपको मेरा ये soyabean मटर का पुलाव कैसा लगा। तो वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। Thank you.